नमस्कार, हेलो, welcome. बिज़बाज़ देख रहे हैं आप, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। आज हम बात करेंगे भारत और चीन के बीच कारोबार की, कैसे चीनी प्रोडक्ट्स का boycott कर भारत चीन को सबक सिखा सकता है। आपको ये भी बताएंगे चीनी सामानों का बहिष्कार करना भारत के लिए कितना मुश्किल होगा, आपको भारत और चीन के बीच कितना कारोबार होगा इसकी भी विस्तार से जानकारी देंगे। भारत और चीन के बीच एलएसी पर तनातनी चल रही है। भारतीय सेना भी चीन की हर हरकत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। भारत ने चीन को हर मोर्चे पर जवाब देने की तैयारी की है, लेकिन इस बार चीन को दोहरी मात देने की तैयारी की जा रही है। चीन को सेना तो जवाब देगी ही, साथ ही साथ हर हिंदुस्तानी भी चीन को मुंहतोड़ जवाब दे सकता है। इसके लिए चीन के सामानों का बहिष्कार करने की तैयारी हो रही है। कई सेलिब्रिटीज भी चीनी प्रोडक्ट्स का बहिष्कार करने के पक्ष में हैं। ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि चीन की आर्थिक कमर तोड़ी जा सके। भारत में चीन करोड़ों रुपए का कारोबार करता है। अब अगर ऐसा है तो हर भारतीय करीब करीब आधे से ज्यादा Chinese products का इस्तेमाल करता है और हिंदुस्तान से मिले पैसे को ही चीन आज हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। इसीलिए चीनी सामान के बहिष्कार की मांग उठने लगी है। चीन का इतिहास ही धोखेबाजी वाला है और चीन कई मोर्चों पर भारत को पहले भी धोखा दे चुका है। भारत और चीन के आर्थिक रिश्तों को अगर देखें तो पिछले साल भारत ने चीन से पांच लाख बासठ हजार छह सौ करोड़ रुपए का माल खरीदा, जबकि चीन को एक लाख पैंतीस हजार दो सौ करोड़ रुपए का माल बेचा गया। भारत चीन से इलेक्ट्रिक चीजें, साउंड, टेलीविजन और इनसे जुड़ी चीजें खरीदता है। ऑर्गेनिक केमिकल्स और प्लास्टिक की चीजें भी चीन से भारत में आती हैं। इतना ही नहीं, न्यूक्लियर रिएक्टर्स, बॉयलर जैसी चीजें भी भारत चीन से लेता है। कारोबारी साल 2019 के आंकड़ों पर अगर नजर डालें तो चीन से भारत ने एक लाख चवालीस हजार करोड़ रुपए की मशीनरी और इलेक्ट्रिक सामान को खरीदा है। इसके अलावा तिरानवे हजार छह सौ सोलह करोड़ रुपए के न्यूक्लियर रिएक्टर्स, मशीनरी खरीदी गई, साठ हजार करोड़ के ऑर्गेनिक केमिकल्स खरीदे गए, आयरन स्टील बारह हजार एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए की खरीदी गई चीन से। मतलब ये भी कि भारत आधे से ज्यादा जरूरत का सामान चीन से ही खरीदता है। अगर भारत चीन से सामान खरीदना बंद कर दे तो चीन को बड़ी आर्थिक चोट पहुंचाई जा सकती है। लेकिन चीन का बहिष्कार करना भारत के लिए आसान नहीं होगा। इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है भारतीय स्टार्टअप्स। भारत के बड़े स्टार्टअप्स में चीन का पैसा लगा हुआ है। बिग बास्केट में चीन का 25 करोड़ डॉलर का निवेश है, पेटीएम में 40 करोड़ डॉलर का, जोमैटो में 20 करोड़ डॉलर, स्नैपडील में 70 करोड़ डॉलर, ड्रीम 11 में 15 करोड़ डॉलर, ओला और स्विगी में 50 करोड़ डॉलर का चीनी निवेश है। यानी भारत के बड़े स्टार्टअप्स में चीनी कंपनियों का निवेश है। ऐसे में चीनी सामान का बहिष्कार करना भारतीयों के लिए आसान राह नहीं है, लेकिन फिर भी धीरे-धीरे हम चीन के सामान को अपनी जिंदगी से बाहर कर सकते हैं। शिक्षाविद sonam wangchuck ने चीनी प्रोडक्ट्स के बहिष्कार के लिए एक प्लान बताया है। sonam wangchuck के मुताबिक भारत को चीनी सॉफ्टवेयर एक हफ्ते और चीनी हार्डवेयर एक साल में boycott कर देने चाहिए। चीन से आने वाले सामान भारत को खुद बनाने चाहिए। इनकी कीमत चीनी सामान से कम होनी चाहिए ताकि आम लोग इन्हें खरीद सकें। चीन को मात देने के लिए आर्थिक कमजोर करना जरूरी है। चीन भारत के पैसे से ही बंदूक, गोले, हथियार खरीदकर भारत को ही आंख दिखा रहा है। अगर भारत चीन की आर्थिक कमर तोड़ दे तो चीन की हेकड़ी खत्म हो सकती है।